हेलो इस वीडियो के दो पार्ट हैं। पहले पार्ट में हम लोग बात करेंगे सीटीईटी का जो लास्ट डेट था ऑनलाइन अप्लाई करने का, उसको एक्सटेंड किया गया है। और दूसरे पार्ट में हम लोग बात करेंगे जो बिहार में लाइब्रेरियन बहाली से संबंधित जो आज के अखबार में अपडेट छपा है उसके बारे में। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं जो सीटीईटी एग्जामिनेशन जो अभी जिसके लिए फॉर्म डाला जा रहा था, अप्लाई किया जा रहा था, उसका लास्ट डेट 19 से बढ़ा के अब 25 कर दिया गया है। आपके स्क्रीन पर अभी इसके बारे में जानकारी दिख रही है। दिसंबर जनवरी में एग्जामिनेशन होना है और जिस तरह से अभी आसार नज़र आ रहे हैं, मुमकिन है कि इस एग्जामिनेशन में पास होने वाले कैंडिडेट सातवें फेज़ की टीचर बहाली में पार्टिसिपेट कर पाएँ, क्योंकि सातवें फेज़ में बहुत बड़ी संख्या में प्राइमरी जो सेक्शन है टीचर रिक्रूटमेंट का, उसके अंदर भी वैकेंसी आनी है। तो जिन लोगों ने अप्लाई नहीं किया है या जिनका छूट गया था, वो अब अगले पाँच छः दिन फिर से अप्लाई कर सकते हैं। तो सीटीईटी के बारे में ये अपडेट थी। दूसरी खबर है लाइब्रेरियन बहाली से संबंधित। कोर्ट का आदेश आया और लाइब्रेरियन बहाली को लेकर के बहुत सारी खबरें चली। टाइम टाइम पर अखबारों ने अलग अलग संख्या दिखाई। कभी ये बताया गया कि 2000 की बहाली होगी, कभी 3000 की बहाली होगी, कभी हज़ार की बहाली होगी। और आज के अखबार में ये प्रभात खबर है पटना से प्रकाशित। बाकी अखबारों में आपको ये खबर नहीं मिलेगी, आ, लेकिन प्रभात खबर में इसका ये आर्टिकल आपको मिलेगा जिसमें लिखा हुआ है कि 900 हाई स्कूलों में लाइब्रेरियन की होगी नियुक्ति। अब इसका इंतज़ार तो काफ़ी टाइम से किया जा रहा है। आज शिक्षा मंत्री ने आज से तीन चार महीने पहले ही उन्होंने कहा था कि बहुत जल्दी निकलने वाली इसकी वैकेंसी, इसकी नियमावली बन रही है। पर यह कौन सी नियमावली है जो चार पाँच महीने में भी नहीं बन पाई? और अभी आपके स्क्रीन पर जो इसके बारे में दिया हुआ है कि इसकी संभावित डेट क्या है, कब तक इसके लिए एप्लीकेशन लाइन खुल सकती है, कब से लोग इसके बारे में अप्लाई कर सकते हैं। हाँ, तो इसको कंटेंट को पढ़ते हैं। बिहार में पंचायत चुनाव के बाद 900 हाई स्कूलों में लाइब्रेरियन की नियुक्ति होगी। इसके लिए शिक्षा विभाग एक विशेष पात्रता परीक्षा आयोजित करेगा। यह परीक्षा STET के समतुल्य होगी। सूत्रों के मुताबिक पंचायत चुनाव के ठीक बाद STET आयोजित होना है। शिक्षा विभाग उसी दौरान लाइब्रेरियन की नियुक्ति के लिए विशेष परीक्षा कराने पर विचार कर रहा है। और उसके नीचे लिखें, फिलहाल सभी स्कूलों में लाइब्रेरियन के रिक्त पद की जानकारी हो ली गई है। हर स्कूल में एक लाइब्रेरियन की नियुक्ति की जानी है। 2010 से 2013 के बीच लाइब्रेरियन की करीब 1700 पदों पर नियुक्ति की जा चुकी है। हालांकि ये नियुक्तियां बिना किसी एग्जामिनेशन, बिना किसी परीक्षा के की गई थीं। जानकारों के मुताबिक हाई स्कूल मसलन नौवीं और दसवीं के लिए लाइब्रेरियन की नियुक्ति का प्रावधान है। हाई स्कूल के खाली पदों पर लाइब्रेरियन की नियुक्ति के लिए नियमावली तैयार हो चुकी है। तो ये अभी के लिए यही अपडेट है कि इनका कहना है कि इन लोगों ने नियमावली बना लिया। बाकी अखबार वालों की बातों पर मत जाइए। अखबार वालों ने दूसरे एग्जामिनेशन से संबंधित इतने उटांग पटांग स्टैट्स और कई तरह की फर्जी खबरें छापी हैं। तो जिस दिन ये सच में बहाली इसकी आ गई, एप्लीकेशन लाइन इसके लिए ओपन हो गया, तभी आप इस चीज़ को सही माने। लेकिन एक बात है कि अभी जो इशारा है वो यही है कि अगले दो महीने आपको वेट करना पड़ेगा। दिसंबर में, दिसंबर मिड तक जब ये पंचायत चुनाव ख़त्म हो जाएगा उसके बाद ही इसके लिए कुछ हो सकता है।
तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अगर आप लोग लाइब्रेरियन के लिए अप्लाई करने वाले हैं या आपने कर रखा है जो इसका संबंधित कोर्स है। जब जैसे ही इसका एप्लीकेशन लाइन खुलता है उसके बाद तैयारी इसी चैनल पर शुरू करवा दी जाएगी। और चूंकि अभी ये बात भी अखबारों में ही है कि पंचायत चुनाव के बाद इसके लिए एप्लीकेशन मांगा जाएगा, अभी इसको भी पूरी श्योरिटी के साथ नहीं कहा जा सकता है कि पंचायत चुनाव के बाद सच में ऐसा होने वाला है, क्योंकि बाकी एग्जामिनेशन से यही एक्सपीरियंस है कि कुछ भी अखबारों की बात का भी, इवन सरकार की बात का भी भरोसा आंख बंद करके नहीं करना चाहिए। तो अभी देखेंगे क्या होता है पंचायत चुनाव के बाद, और अगर इसके लिए एप्लीकेशन मांगा गया तो तैयारी शुरू करवा दी जाएगी। तो अभी के लिए यही अपडेट है कि एटलीस्ट दो महीने तो आपको पाउज मोड में रहना पड़ेगा, दो महीने इसका कोई चांस नहीं है इसके लिए एप्लीकेशन लाइन खोलने का। तो अभी के लिए यही अपडेट है। आगे बिहार में Librarian बहाली से संबंधित या बिहार में शिक्षक बहाली से संबंधित कोई भी अपडेट आती है तो आपको जल्दी से जल्दी अपडेट करेंगे। अभी के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you.